Welcome students. Today I am going to start a new chapter, Issue of Shares. जैसा कि आपको मालूम होना चाहिए, कंपनी जब स्थापित होती है तो कंपनी के एस्टैब्लिशमेंट के सामने के समय में बहुत ही इम्पोर्टेंट ज़रूरत है कि उसकी पूंजी कैसे प्राप्त की जाएगी, उसमें पूंजी की प्राप्ति कैसे होगी। इसी क्रम में जैसा कि बतलाया गया है आपको कि व्यवसाय के दृष्टिकोण से, व्यवसाय के आकार के दृष्टिकोण से कंपनी बहुत बड़े आकार का व्यवसाय है। परिणाम स्वरूप उसमें अत्यधिक पूंजी की ज़रूरत होती है और इसके कारण से असंख्य लोगों से, अनगिनत लोगों से पूंजी की प्राप्ति की जाती है और उनके द्वारा विभिन्न, एक तो असंख्य लोगों के द्वारा पूंजी दी जा रही है, दूसरा अलग-अलग मूल्य से पूंजी दी जा रही है। परिणाम स्वरूप उनके द्वारा दिए गए मूल्यों के बदले में हम उनसे अंश पत्र या सर्टिफिकेट जारी करते हैं, पूंजी के बदले का प्रपत्र, जिसे अंश पत्र या शेयर के नाम से जाना जाता है। तो शेयर को कैसे कंपनी इशू करेगी, अर्थात पूंजी को कैसे प्राप्त करेगी, इसी की जानकारी हम इस वीडियो में देने जा रहे हैं। आप जरा ध्यान से इस बात को गौर कीजिए कि हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और अनिवार्य रूप से सब्सक्राइब कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में हम आपको बतलाने जा रहे हैं कि कंपनी के द्वारा अंशों को कैसे जारी किया जाता है। इस क्रम में सबसे ज़रूरी और याद रखने की बात यह है कि कंपनी के द्वारा अंश उन्हीं व्यक्तियों को दिया जाता है और तभी दिया जाता है जबकि उनको उनसे पूरे मूल्य के, अंश के पूरे मूल्य की प्राप्ति हो जाती है। जैसा कि बतलाया गया है, अंश का एक छोटा सा रेट तय किया जाता है जिससे कि आम आदमी, हर एक आदमी उसको परचेज कर सके। तो स्वाभाविक तौर पर जो व्यक्ति जितना मूल्य लगाना चाहता है उसको उसी मूल्य के बराबर के अंश पत्र को जारी किया जाता है। लेकिन अंश पत्र कब जारी किया जाता है? जब उनके द्वारा मूल्य की का भुगतान कर दिया जाता है या कंपनी के द्वारा उस मूल्य को प्राप्त कर लिया जाता है। जरूरी नहीं है कि यह मूल्य नगद में, कैश में लिया जाए, उसे अन्य रूपों में संपत्तियों के बदले में भी Shares जारी किया जा सकता है, सर्विस या सेवा के बदले में भी अंशों को जारी किया जा सकता है, या एक मुश्त भी लिया जा सकता है कुल रेट को, या उस रेट को बांट बांट करके भी लिया जा सकता है। तो सभी परिस्थितियों में हम अंशों के निर्गमन को कैसे करते हैं या कंपनी के द्वारा Issue Of Shares कैसे किया जाता है कि विस्तार से जानकारी हम आने वाले वीडियो में एक एक करके देंगे। फिलहाल इस वीडियो में हम अंश के निर्गमन का एक रूप हम विस्तार से जानकारी देंगे, जिसे हम एज Lump-sum पेमेंट कहते हैं या एक मुश्त अंशों के भुगतान की बात को कहते हैं। तो एक मुश्त में मतलब जो भी रेट है अगर इकट्ठे एक साथ ले लिया जाता है तो कंपनी के द्वारा अंशों को कैसे जारी किया जाएगा, इसी की जानकारी हम विस्तार से इस वीडियो में देंगे। उससे पहले आपको यह मालूम है कि कंपनी के द्वारा जो अंश जारी किए जाते हैं, इंडियन कंपनीज एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग Shares का दो टाइप होता है, एक Equity Shares और दूसरा Preference Shares. तो दोनों प्रकार के अंशों के जारी करने की प्रक्रिया की जानकारी देंगे। दूसरी महत्वपूर्ण बात आपको यह भी मालूम होना चाहिए कि बाजार में किसी भी सामान का विभिन्न दर होते हैं, डिपेंड करता है मार्केट में डिमांड, सप्लाई या अन्य बहुत सारे मार्केट कंडीशंस हैं जिस पर कि उस सामान के दाम का दाम निश्चित होता है या निर्धारित होता है। बिल्कुल उसी तरीके से कंपनी के भी शेयर का जो रेट होगा वह अनेक तरह का होता है, लेकिन इंडियन कंपनीज एक्ट 2013 के मुताबिक कंपनियों के द्वारा दो तरह से दो रेट में Shares को जारी किया जाता है। एक At Par रेट होता है, यानी सम मूल्य, यानी दस रुपए के Shares है मान लीजिए उसका प्रिंट प्राइस, तो दस रुपए में ही इशू किया जाए तो इसे हम At Par या एट सम मूल्य के रेट से निर्गमन कहते हैं। और इसके विपरीत At Premium, यानी दस रुपए वाले Shares को अगर दस रुपए या से ज़्यादा, दस रुपए से ज़्यादा रेट में बेचा जाता है, ग्यारह बारह तेरह कुछ भी हो सकता है, तो ऐसे कंडीशन को issue of shares at premium के नाम से जानते हैं। इस प्रकार से दोनों रूपों में अंशों के निर्गमन की जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। जहां तक इंडियन कंपनीज एक्ट 2013 के पहले की बात लें तो पहले में तीन रेट से Shares को जारी किया जाता था, एक रेट At Par और दूसरा At Premium तो था ही, तीसरा एट डिस्काउंट भी था। लेकिन इंडियन कंपनीज एक्ट 2013 से अब बस दो रेट में कंपनियों के द्वारा Shares जारी किए जाते हैं, या तो issue of shares at par होता है या issue of shares at premium होता है। तो इस तरीके से एक एक करके हम जानकारी को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले Issue Of Shares, जैसा कि आपको मालूम होना चाहिए, अभी अभी हम बतलाए भी कि कंपनियों के द्वारा दो प्रकार के Shares जारी किए जाते हैं, एक है Equity Shares और दूसरा है Preference Shares. उससे भी पहले इस बात को पुनः हम यह दोहरा देते हैं, याद रखना है हमेशा कि कंपनियों के द्वारा Shares तभी जारी किया जाता है, इशू किया जाता है, जबकि उसके वर्थ या मूल्य या दाम को ले लिया जाता है पूरी तरीके से। बीच में अंशों के जारी करने की कोई स्थिति नहीं बनती है, हमेशा इस बात को याद रखना है। दूसरा महत्वपूर्ण बात अभी अभी हम बतलाए कि अंशों के निर्गमन का रेट जो होता है इंडियन कंपनीज 2013 के अकॉर्डिंग दो रेट होता है, At Par मतलब दस रुपए वाले Shares को जब दस रुपए में हम इशू करते हैं, बेचते हैं, निर्गमित करते हैं, या दस रुपए लेने के बाद दस रुपए वाले Shares को देते हैं, तो इसे issue of shares at par के नाम से जानते हैं। दूसरा होता है At Premium, जब दस रुपए रेट वाले Shares को दस रुपए से ज़्यादा, ग्यारह, बारह, साढ़े दस कुछ भी हो सकता है, ten rupees, ten point fifty rupees या इलेवन रुपीज़, ट्वेल्व रुपीज़ कुछ भी हो सकता है। इस कंडीशन में अगर हम Shares को इशू करते हैं तो इसे हम कहते हैं issue of shares at premium. जैसा कि हमको मालूम है, Shares के इशू करने के लिए तीन परिस्थितियां हैं या तीन तरीके से Shares के बदले में मूल्य की प्राप्ति की जाती है। एक तरीका है Shares जबकि पूरे रेट को इकट्ठा ले लिया जाता है, Lump-sum पेमेंट ले लिया जाता है, Fully Paid इसको कहते हैं। दूसरा कंडीशन है कि Shares के मूल्य के बराबर पैसा ना लिया जाए, बल्कि लोगों से सर्विस लेकर के, काम लेकर के और तब Shares दे दिया जाए, या एसेट्स खरीदने के बदले में हम Shares इशू कर दें। जैसा कि आज के कॉरपोरेट सेक्टर में हम दे-, देखते हैं कि कंपनियों के द्वारा स्टूडेंट्स को बीटेक या दूसरे फील्ड के स्टूडेंट्स को, बीसीए वगैरह या एमबीए वगैरह के स्टूडेंट्स को एक अच्छा हैंडसम पैकेज दिखलाई देता है कि पच्चीस लाख एनुअल का पैकेज है, फिफ्टी लाख एनुअल का पैकेज है। वास्तव में उस पैकेज के अंदर में प्रायः कंपनियों के द्वारा कम, कहा जाता है कि उस पच्चीस लाख रुपए में जो दो लाख रुपए लगभग अप्रॉक्सीमेटली पर मंथ आ रहा है, एक लाख रुपए पर मंथ के हिसाब से हम आपको Shares कंपनी का दे देंगे। बच गया सिर्फ एक लाख, या एक लाख में भी कुछ डिडक्शन वगैरह करके एट्टी थाउजेंड के अराउंड हमारे पॉकेट में आता है। इस प्रकार से, इस प्रकार से सर्विसेज के बदले में, सेवा लेने के बदले में एम्प्लॉइज से या किसी भी व्यक्ति से कंपनियों के द्वारा अगर Shares जारी किया जाता है तो इसे हम कहते हैं कंसिडरेशन अदर देन कैश के कंडीशन में Shares का जारी किया जाना, दूसरे शब्दों में एसेट्स या सर्विसेज के बदले में Shares का जारी किया जाना। तीसरी प्रक्रिया है शेयर के प्राइस को, रेट को इकट्ठे न लेकर के बांट बांट करके लिया जाए, इसको हम as application, allotment and calls के प्रोसेस में Shares का इशू के नाम से जानते हैं। एक एक करके हम सभी की विस्तार से जानकारी लेंगे। सबसे पहले issue of shares as fully paid. जहां तक बतलाए Shares दो टाइप का होता है। Equity Shares को अगर हम Lump-sum या इकट्ठे पैसा लेने के बदले में इशू करते हैं, एक तो रेट भी दो होगा, At Par के कंडीशन में इशू करते हैं तो इस कंडीशन में हमारी दो Accounting या एंट्री बनती है। सबसे पहला पैसा मिलने पर bank account debit to equity shares application account, और नरेशन में हम डिटेल बतलाते हैं कि application money received for such and such number of shares at the rate, जो भी रेट दस रुपये है, दो रुपये है या हंड्रेड रुपीज़ पर शेयर है, जो भी रेट है हम उसको नैरेशन में लिखते हैं। नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट एंट्री जो बनती है इसी कंटिन्यूएशन में उस एप्लीकेशन के पैसे को हम कैपिटल में ट्रांसफर करने की एंट्री बनाते हैं। तो एंट्री बनेगी equity shares application account debit to share capital account और फिर नरेशन डाल देंगे। इसी तरीके से अगर हम Preference Shares को इशू करते हैं एज Lump-sum में At Par के कंडीशन में, तो जस्ट नाम का डिफरेंस है, Equity Shares की जगह पर Preference Shares आ जाएगा, तो एंट्री बन जाएगी bank account debit to dash percent, जो भी है जैसा कि बतलाए हैं Preference Shares के इशू का कंडीशन होता है एक निश्चित रेट से उसमें डिविडेंड पेमेंट करना। Dividend rate all, all, already starting में ही फिक्स रहता है, इसलिए जब भी Preference Shares का नाम रहेगा उसके रेट को भी हम जरूर पाएंगे। यानी Preference Shares सिर्फ Preference Shares कभी भी नहीं मिलेगा, Preference Shares में साफ लिखेगा five percent preference shares, nine percent preference shares, twelve percent preference shares, इस टाइप से ये जो परसेंटेज है उसके रेट ऑफ डिविडेंड को हाईलाइट करता है, बतलाता है। मतलब मिनिमम या मैक्सिमम इस रेट से उसे डिविडेंड का पेमेंट लाइफ लॉन्ग कंपनी के जीवन भर या Shares के लाइफ तक हम या कंपनी के द्वारा पेमेंट किया जाएगा। इसी कारण से इस रेट को इंडिकेट करेंगे, ये नाम का रूप है, इसका कोई कैलकुलेशन इशू के प्रोसेस में नहीं होगा, ये तो डिविडेंड पेमेंट का रेट है। और डिविडेंड पेमेंट कब होगा? जब कंपनी साल भर ईयर एंड में बिजनेस का प्रॉफिट लॉस कैलकुलेट करेगी और तब डिविडेंड पेमेंट करेगी। एट प्रेजेंट सिर्फ नाम के रूप में इसे हाईलाइट करना है, लिखना है, कंपलसरी लिखना है। इस तरीके से एप्लीकेशन का पैसा मिलने के बाद हम इस पैसे को कैपिटल में ट्रांसफर कर देंगे, तो नेक्स्ट एंट्री बनेगी Preference Shares डैश परसेंट, जो भी परसेंटेज है preference shares application account debit to share capital account. इसी तरीके से अगर हम Shares को इक्विटी, इक्विटी या Preference Shares को At Par या At Premium के कंडीशन में इशू करते हैं, तो इस कंडीशन में Lump-sum इशू में At Par के कंडीशन में Lump-sum इशू में Accounting एंट्रीज जो अभी अभी हम बतलाएं उसको एग्जाम्पल से बतलाने जा रहे हैं। जैसे एग्जाम्पल नंबर वन में है, limited company issued five thousand equity shares of rupees ten each at par as lump sum, pass necessary journal entries. तो इस कंडीशन में एंट्री वही होगी, bank account debit to equity shares application, five thousand shares है, टेन रुपीज ईच और पूरा पैसा एक साथ आ रहा है, मीन्स फिफ्टी थाउजेंड से एंट्री बनेगी और फिर इस फिफ्टी थाउजेंड को हम इमीडिएट शेयर कैपिटल में ट्रांसफर कर देंगे, तो एंट्री बनेगी share application account debit to share capital account fifty thousand से। इसी तरीके से अगला एग्जाम्पल हमारा Preference Shares को लेकर के है। Preference Shares में five thousand ten percent preference shares of rupees ten each at par lump sum, journal entries इसके लिए बोला गया बनाने के लिए, तो एंट्री बनेगी bank account debit to ten percent preference shares application account debit और फिर हम ट्रांसफर करेंगे इसे कैपिटल में, तो ten percent preference shares application account debit to share capital. Amount यहाँ पर भी फाइव थाउजेंड Shares है, टेन रुपीज ईच है मीन्स, और पूरा पैसा एक साथ आ रहा है, अर्थात फिफ्टी थाउजेंड रुपीज से दोनों एंट्री बनेगी। नेक्स्ट पॉइंट हमारा आता है Issue of equity shares at premium, जैसा कि बतलाया रेट दो होता है, At Par At Premium. तो प्रीमियम के कंडीशन में क्या Accounting होगी, तो आपको मालूम होना चाहिए कि कंपनी के लिए प्रीमियम फायदे का रूप है, गेन का रूप है, और बिल्कुल रूल पर, डबल एंट्री सिस्टम के रूल पर ये बेस्ड एंट्रीज है। हाँ, ये है कि बार बार यही एंट्री करते हैं इसलिए रूल को हम नहीं गौर करते हैं, अपने आप याद हो जाती है एंट्री। तो फिलहाल प्रीमियम जैसा कि बतलाया अभी हम गेन है कंपनी के लिए इसलिए क्रेडिट करेंगे, और जैसे ही पैसा मिलेगा, पैसा में At Par वैल्यू भी मिलेगा, दाम भी मिलेगा, प्लस प्रीमियम भी मिलेगा, इसलिए एंट्री बन जाएगी bank account debit to equity shares application to equity to share या सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट। और फिर एप्लीकेशन मनी को At Par वैल्यू से, कैपिटल मतलब At Par वैल्यू होता है, प्रीमियम कैपिटल नहीं है, प्रीमियम प्रीमियम, इसलिए At Par वैल्यू से हम इसे कैपिटल में ट्रांसफर करेंगे, equity shares application account debit to share capital. Next, अगर हमारा एज Lump-sum इशू है Preference Shares At Premium, तब क्या Accounting होगी, तो बस फर्क प्रीमियम को लिखने का है जैसा कि बतलाए, और Equity Shares की तुलना में अगर अंतर है तो सिर्फ नाम का डिफरेंस है। यहाँ एंट्री बन जाएगी bank account debit to dash percent preference shares application account account to security premium account. और फिर जैसा कि बतलाया एप्लीकेशन मनी को एप्लीकेशन वाले रेट या At Par वैल्यू से हम कैपिटल में ट्रांसफर करेंगे, तो dash percent preference shares application account debit to share capital account. Next हमारा आ जाता है कि प्रीमियम के कंडीशन में जब हम Shares इशू करते हैं तो इसको एग्जाम्पल से एक्सप्लेन करें। तो एक एग्जाम्पल हम ले रहे हैं, limited company issued 5000 equity shares of rupees 10 each at 20% premium as lump sum. इससे रिलेटेड Journal Entry बनाई है, तो एंट्री जैसा कि बतलाए अभी हम bank account debit to equity shares application account to security premium, 60,000 में 50,000 हमारा कैपिटल एप्लीकेशन वैल्यू है दस रुपए के रेट से, और दो रुपए के रेट से यहाँ पर दस रुपए वाले Shares को 20% प्रीमियम में दस का 20% टू रुपीज़ पर शेयर आता है, टू रुपीज़ पर शेयर के हिसाब से 5000 Shares का 10,000 रुपीज़ आएगा। टोटल रिसीव्ड अमाउंट 60,000 है। इसमें से अभी अभी बतलाया just application money transfer to share capital, इसलिए नेक्स्ट एंट्री बनेगी equity shares application account debit to share capital account. इसी तरीके से एग्जाम्पल नंबर 2 में हम आपको बतलाने जा रहे हैं 5000 10% preference shares of rupees 10 each at 20% premium as lump sum. इस तरीके से Preference Shares को जब हम इशू करते हैं तो एंट्री ऑलमोस्ट सेम होगा, सिर्फ नाम बदल जाएगा, Equity Shares की जगह पर Preference Shares हो जाएगा। एंट्री बनेगी bank account debit to 10% preference shares application to security premium account, amount same है, 10 का 12 रुपए के रेट से 20% प्रीमियम पर यूनिट 12 रुपीज़ के रेट से इशू किया जा रहा है, जिसमें से 10 हमारा कैपिटल अमाउंट है, 2 रुपीज़ प्रीमियम है। 2 रुपीज़ के रेट से 5000 का 10,000 आता है, कैपिटल अमाउंट यानी एप्लीकेशन अमाउंट आ जाता है 50,000, टोटल रिसीव्ड अमाउंट 60,000 है, जिसमें से सिर्फ एप्लीकेशन मनी कैपिटल में ट्रांसफर होगा, तो एंट्री बन जाएगी 10% preference shares application account debit to share capital account. इस तरीके से Premium या At Par कोई भी तरीके से अगर Shares इशू किया जाता है तो क्या Accounting होगी, इसकी हम जानकारी आपको दे दी है। इस प्रकार से हमारा इस वीडियो में जो जानकारी देना था कि पूरी जानकारी हो जा रही है, पूरी हो जा रही है जानकारी। और आ, आपसे हमारा एक सुझाव है कि इससे रिलेटेड जो भी बुक आपके पास अवेलेबल है और उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस जो issue of shares as fully paid at par हो या At Premium हो या Equity Shares हो या Preference Shares हो, इस पर बेस्ड जो भी क्वेश्चन है आप उसे सॉल्व कर सकते हैं बड़ी आसानी से। हर एक कंडीशन को ध्यान में रखते हुए हम आपके सामने में जानकारी प्रस्तुत किए हैं। नेक्स्ट वीडियो जो आएगा हमारा issue of shares consideration other than cash का आएगा। आवश्यक रूप से वो ध्यान देने का है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो हम प्रेजेंट वीडियो में जानकारी प्रस्तुत किए हैं प्रायः फॉरफीचर के बाद री इशू में इसका यूज होता है। अगला वीडियो जो हम प्रेजेंट करेंगे उसमें हम आपको issue of shares consideration other than cash की जानकारी विस्तार से देंगे। Thank you.